गाइज, अनअकैडमी पे एक बार फिर से आप सभी के लिए बेस्ट ऑफर को लॉन्च कर दिया गया है, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगर आप एक साल का NDA का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो एक साल एसएसबी का सब्सक्रिप्शन फ्री है, जो कि ये ऑफर आपको 25 से लेकर 30 अक्टूबर तक ही रहेगा, ठीक है। अगर चाहते हैं एनरोल करना तो कर सकते हैं। एक और ऑफर है, offer on plus subscription NDA के लिए है, जो कि अगर आप छः महीने का लेंगे तो एक महीने उसमें फ्री है, अगर आप दो साल के लेते हैं तो चार महीने उसमें फ्री है। तो ये भी ऑफर आपको सेम है पच्चीस तारीख से लेकर तीस अक्टूबर तक, ठीक है। अब एक बैच आया है जो कि शक्ति बैच है NDA 2021 के लिए, जो कि बहुत बैच है, प्रैक्टिस कोर्स बैच है, जो कि ये 27 अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। यानी कि आज ही तो है 27, तो आज तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। अकुला कोस्ट गार्ड बैच 2021 है, जो कि अभी बहुत ही बेस्ट बैच है, जो कि 27 अक्टूबर से स्टार्ट है। ये बैच आज से चाहे तो इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं और 15 दिसंबर तक ये ख़त्म हो जाएगा, यानी कि इसका जनवरी में भी एग्जाम्स हो जाएगा, ठीक है। त्रिशूल एयरफोर्स एक्स भी बैच आ चुका है, जो कि इंडिया के नंबर वन एजुकेटर मिलते हैं यहाँ पे। ग्लोरी एयरफोर्स वाई ग्रुप है, जो कि ये भी बहुत ही बेस्ट बैच है और यहाँ पे आपको तेरह अक्टूबर से बैच को स्टार्ट किया गया है और छः तारीख से त्रिशूल बैच को स्टार्ट किया गया, चाहे तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस चीज़ को ध्यान रखना कि एयरफोर्स नेवी कोस्ट गार्ड का जो सब्सक्रिप्शन है इसका अलग है, जो रेवेन्यू जो पैसा लगता है इसका कम है और NDA का ज़्यादा है। तो जब भी लीजिए आप देख लीजिए कि मैं किस कैटेगरी में ले रहा हूँ, NDA या फिर नेवी एयरफोर्स कोस्ट गार्ड, ठीक है। तो चाहे तो आप जाके ले सकते हैं। एक कोड डालना होगा जी जे ए टी टेन, इसकी सहायता से आप टेन परसेंट डिस्काउंट और रिडम करके ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट पा सकते हैं।
गाइज, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों मैं आज आप लोग के लिए यानी फिजिक्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। तो ये जितने भी मैंने क्वेश्चन अभी आपको कवर कराएंगे ये सारे क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। तो बिल्कुल वीडियो को एंड तक जरूर बने रहिएगा। और एक चीज़ यहाँ पे ये बता दूं कि अगर आप इस वीडियो की पूरी Pdf डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम और इंस्टाग्राम दोनों का लिंक दे दिया गया है। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है और वहां से सारे वीडियो Pdf फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और आपको एक चीज़ और बता दूं कि अगर आप अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारा कोई भी नया अपडेट आपके पास जल्द से जल्द मिलता रहे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पर देखेंगे पहला क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर ये है। पहला क्वेश्चन है कि आदर्श गैस वह है जो पालन करती है। किसको पालन करती है? ऑप्शन ए में है केवल बॉयल के नियम, ऑप्शन बी में है केवल चार्ल्स के नियम, ऑप्शन सी बॉयल तथा चार्ल्स दोनों के नियम का, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर अगर आपको पता है तो फटाफट कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे, ठीक है, कि आदर्श गैस वह है जो पालन करती है। तो ये करती है बॉयल तथा चार्ल्स दोनों के नियम, जो कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला सवाल देखेंगे ध्यान से।
सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछे गए एग्जाम में, इसलिए आपको बिल्कुल वीडियो को एंड तक जरूर बने रहना है। क्वेश्चन नंबर टू ध्यान से देखेंगे कि आदर्श गैस में ऊर्जा शून्य होती है। ऑप्शन ए स्थितिज, ऑप्शन बी गतिज, ऑप्शन सी ए एवं बी दोनों, या फिर ऑप्शन डी कोई नहीं। राइट आंसर कमेंट करेंगे अगर आपको इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर पता है तो। आदर्श गैस में कौन सी ऊर्जा शून्य होती है? तो ये स्थितिज ऊर्जा जो है, जो कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। स्थितिज ऊर्जा क्या होती है? शून्य होती है आदर्श गैस में। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल ध्यान से देखिएगा। सवाल नंबर तीन ये है कि निष्पादन गुणांक कहते हैं। ऑप्शन ए में है भान, भाप इंजन की दक्षता को, ऑप्शन बी कार्नो इंजन की दक्षता को, या फिर ऑप्शन सी में है रेफ्रिजरेटर की दक्षता को, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए निष्पादन गुणांक कहते हैं किसको कहते हैं? रेफ्रिजरेटर की दक्षता को कहते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल ध्यान से देखेंगे कि डी यू बराबर डी डब्ल्यू बराबर जीरो मान्य है, किसके लिए मान्य है? ऑप्शन ए रुद्रोश, रुद्रोष्म प्रक्रम के लिए, ऑप्शन बी समतापी प्रक्रम के लिए, ऑप्शन सी में है समदाबी प्रक्रम के लिए, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर कमेंट करेंगे कि डी यू बराबर डी डब्ल्यू बराबर जीरो किसके लिए मान्य है? तो ये मान्य है रुद्रोष्म प्रक्रम के लिए, जो कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट यानी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल ध्यान से देखिएगा कि स्रोत का ताप बढ़ाने पर कार्यों यानी कार्नो इंजन की दक्षता क्या होती है? बहुत ही अच्छा सवाल है। स्रोत का ताप अगर हम बढ़ाते हैं तो कार्नो दक्षता क्या होती है? तो ये बढ़ती है। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर, हमेशा बढ़ती रहती है, ये आपको याद रखना होगा। नेक्स्ट देख लेंगे। अगला सवाल ये कि एक रेफ्रिजरेटर को चालू करके उसका दरवाजा खोलकर उस एक बंद कमरे में रख दिया जाता है तो कमरे का ताप क्या होगा? बहुत ही अच्छा सवाल है, कई बार एग्जाम में पूछे जाने वाले सवाल है कि एक रेफ्रिजरेटर को चालू करके उसका दरवाजा खोलकर उसे एक बंद कमरे में रख दिया जाता है तो कमरे का ताप क्या होगा? तो देखिए कमरे का ताप बढ़ेगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल ये कि ठंडे देशों में झील के पानी जम जाने पर भी मछलियां जीवित रहती हैं, क्यों? सभी लोग राइट आंसर कमेंट करेंगे। बहुत ही अच्छा सवाल है। ठंडे देशों में झील की पानी जो है क्या होती है, ऊपर से जो परतें होती है झील की वो जम जाती है, लेकिन नीचे जो मछली रहती है वो जीवित रहती है, क्यों? ऑप्शन ए में है वे अधिक ठंडक जो है सहन कर सकती हैं, ऑप्शन बी वे अपने अंदर आवश्यक ऑक्सीजन संचय करती हैं, या फिर ऑप्शन सी झील के पानी की जमी हुई सतह के नीचे पानी द्रव के रूप में चार डिग्री सेल्सियस पर रहती है, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका right answer option number C हो जाएगा। सी में क्या है कि झील के जो पानी की जमी हुई सतह होती है, सतह होती है, वो नीचे पानी का जो द्रव होता है वो चार डिग्री सेल्सियस पर ही रहती है, इसलिए क्या होती है मछलियां जो क्या है जीवित रहती है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेंगे अगला सवाल। अगला सवाल ये कि जल की विशिष्ट उष्मा का मान होता है। ऑप्शन ए चार गुना चार पॉइंट वन एट गुना दस के पावर तीन जूल प्रति ऑप्शन बी में है, ऑप्शन सी, ऑप्शन डी आपको दिया गया है, सभी लोग राइट आंसर कमेंट करेंगे। जल की विशिष्ट उष्मा का मान क्या होता है? तो ये देखिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सी में हमारे पास क्या है, चार हजार एक सौ बेरासी जूल प्रति केजी केल्विन हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे कि वाष्पीकरण से पदार्थ क्या होता है। ऑप्शन ए में है गर्म, ऑप्शन बी ठंडा, ऑप्शन सी है कहाँ नहीं जा सकता, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। वाष्पीकरण से पदार्थ क्या होता है? तो ये गर्म होता है। ऑप्शन ए में क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा राइट आंसर। वाष्पीकरण, जो वाष्प निकलता है वो गर्म ही निकलता है, तो वाष्पीकरण से जो पदार्थ होता है वो गर्म होता है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेंगे, अगला सवाल ध्यान से देखेंगे कि समुद्र तल से ऊंचाई बढ़ने पर वायुमंडलीय दाब क्या होगा। बहुत ही अच्छा सवाल है कि समुद्र तल से ऊंचाई बढ़ने पर वायुमंडलीय दाब क्या होगा, घटता है, बढ़ता है, अपरिवर्तित रहता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका भी right answer option number A ही हो जाएगा, यानी घटता है। जो समुद्र तल से ऊंचाई बढ़ने पर वायुमंडल का दाब हमेशा घटता रहता है, ठीक है। अगला सवाल ध्यान से देखेंगे, सवाल नंबर इलेवन ये है कि पानी की वाष्पन की गुप्त ऊष्मा होती है। सभी लोग राइट आंसर कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन का। पानी की वाष्पन की गुप्त ऊष्मा क्या होती है? तो ये होती है 540 किलो कैलोरी प्रति केजी होता है राइट आंसर, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे ध्यान से, सवाल नंबर बारह ये है कि बर्फ की गलन की गुप्त ऊष्मा क्या होती है। सभी लोग राइट आंसर कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व यानी बारह का। बर्फ की गलन की गुप्त ऊष्मा क्या होती है? तो ये होती है अस्सी कैलोरी प्रति ग्राम, जो कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखेंगे, अगला सवाल है कि पारे का क्वथनांक क्या होता है। पारे का क्वथनांक क्या होता है? ऑप्शन ए संतावन डिग्री सेल्सियस, एक सौ संतावन डिग्री सेल्सियस, तीन सौ छप्पन degree point seven degree Celsius, या फिर ऑप्शन डी में है चार सौ बत्तीस डिग्री सेल्सियस। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर तीन सौ छप्पन पॉइंट सेवन डिग्री सेल्सियस हो जाएगा राइट आंसर, जो पारे का क्वथनांक होता है, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदह नंबर ध्यान से देखेंगे, पारा का गलनांक क्या होता है। आपसे क्वथनांक पूछा गया है, लेकिन अगला क्वेश्चन क्या है कि गलनांक क्या होता है, पारा का जो गलनांक होता है कितना होता है। तो देखिए ये होता है माइनस अड़तीस पॉइंट तिरासी डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। ये दोनों आपको याद रखने होंगे। ये तो आपको पारा का गलनांक हो गया, लेकिन आपको पहले क्वेश्चन में मैंने क्या कराया है, पारा का क्वथनांक कराया, तो ये आपका आंसर हो जाएगा तीन सौ छप्पन पॉइंट सेवन डिग्री सेल्सियस, लेकिन जो पारा का गलनांक है ये आपको हो जाएगा माइनस अड़तीस पॉइंट तिरासी डिग्री सेल्सियस हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है।
अगला सवाल ध्यान से देखेंगे, सवाल नंबर पंद्रह ये कि जब बर्फ पानी में बदलता है तो क्या होता है? सभी लोग राइट आंसर कमेंट करेंगे। उसमें अवशोषित होती है, ताप बढ़ता है, ताप घटता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका भी राइट यानी करेक्ट राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ताप घटता है। जब बर्फ पानी में बदलता है तो ताप हमेशा होता है, घटता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल ध्यान से देखिएगा, सवाल नंबर सिक्सटीन ये कि 800 डिग्री फ्लोरीन का मान केल्विन में क्या होगा? बहुत ही अच्छा सवाल है। ये सारे चेंज करने के लिए जो आपको बता दूं कि ये इसमें जैसे फिजिक्स जो होता है उस इस तरह से क्या होता है आपको, मतलब आपको मैथ की भी तरह आपका इसमें क्वेश्चन राइज किए जाते हैं कि 800 डिग्री फ्लोरीन का मान केल्विन में क्या होगा। ऑप्शन ए छः सौ निन्यानवे पॉइंट इक्यासी केल्विन, ऑप्शन बी में है सात सौ नवासी केल्विन, ऑप्शन सी पाँच सौ केल्विन, ऑप्शन डी तीन सौ केल्विन। देखिए इसका राइट आंसर आप सभी ने सही बताया, ऑप्शन ए हो जाएगा छः सौ निन्यानवे पॉइंट एट वन केल्विन हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, सवाल नंबर सेवनटीन, सत्रह नंबर ध्यान से देखिएगा। सत्रह नंबर सवाल बहुत ही अच्छा सवाल है, ध्यान से देखिएगा। सवाल नंबर सत्रह ये है कि एक गैस की आंतरिक ऊर्जा कम होती है जब ऑप्शन ए में यह ऊष्मा अवशोषित करती हैं, ऑप्शन बी परिवर्तित चक्रीय है, ऑप्शन सी परिवर्तित रुद्रोष्म है, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सभी लोग राइट आंसर कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन यानी सत्रह का। एक गैस की आंतरिक ऊर्जा कब होती है? कब? जब परिवर्तन रुद्रोष्म होती है, जो कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देख लेंगे, अगला सवाल। अगला सवाल ये कि खाना पकाने के बर्तनों में लकड़ी का हैंडल लगा होता है क्यों? ऑप्शन ए लकड़ी उष्मा के खराब चालक होते हैं, ऑप्शन बी हैंडल मजबूत होता है, ऑप्शन सी हैंडल आकर्षित आकर्षण नहीं होता है, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए इसका भी right answer option number A हो जाएगा। ए में हमारे पास क्या है? लकड़ी उष्मा को खराब चालक होता है, ये हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है, जो कि ऑप्शन नंबर ए दिया गया है। अगला सवाल ध्यान से देखेंगे, सवाल नंबर 19 ये है कि काले रंग के मुकाबले श्वेत रंग के कपड़े शीतल होते हैं, क्यों होते हैं भाई? काले रंग के जो आ, मुकाबले श्वेत रंग के कपड़े क्या होते हैं? शीतल यानी ठंडा होते हैं। ये क्यों होता है? तो देखिए ये कारण होता है कि उनके निकट जो भी प्रकाश पहुंचता है वे परिवर्तित कर देती है, इसलिए इस क्वेश्चन का भी right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखेंगे और ये है आज का लास्ट सवाल, ध्यान से देखिएगा, बहुत ही अच्छा सवाल है। सवाल ये कि नैदानिक थर्मामीटर की सीमा क्या होती है? बहुत ही अच्छा सवाल है। नैदानिक थर्मामीटर की सीमा क्या होती है? तो ये होती है option number D A sorry A हो जाएगा राइट आंसर, यानी पंचानवे डिग्री फ्लोरिन टू 110 डिग्री फ्लोरिन हो जाएगा राइट आंसर। नैदानिक थर्मामीटर की सीमा कितनी होती है? पंचानवे डिग्री फ्लोरिन से लेकर आपको 110 डिग्री फ्लोरिन तक हो जाएगा राइट आंसर। और ये है आज का इतना ही क्वेश्चन। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने स्टडी ग्रुप में एटलीस्ट एक शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।
Guys welcome you to War Games NDA two twenty twenty one final hurdle to clear NDA two twenty twenty one. इसमें क्या होगा गाइज आपको मैं बता देता हूँ। वॉर रूम प्लानिंग टॉपर्स सेमिनार है जिसमें जिसमें कि आप लोग भाग ले सकते हैं। और सिंपल सा है, जो आपकी स्क्रीन पर एक क्यू आर कोड दिख रहा है ना, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं इसमें तो स्कैन करके आप जुड़ सकते हैं, जो कि ये तीस तीस तारीख को है, इकतीस को है, अक्टूबर को। उसके बाद आपका नाइन्थ और टेंथ नवंबर को होगा, ठीक है। तो चाहे तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद will week of N D A two twenty twenty one by top N D A educator, तो ये भी आपके लिए है। N D A two twenty twenty one revision from first से लेकर थर्ड नवंबर तक है। प्रैक्टिस प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन जो है ये फोर्थ नवंबर से लेकर सिक्स नवंबर तक चलेगा। और फाइनल वार जो है ये सात नवंबर से। अगर ज्वाइन करना चाहते हैं स्कैन करिएगा इस चीज़ को, इसका तो स्कैन करने का टेलीग्राम में भी दे सकते हैं या फिर यहाँ से भी जाके जुड़ सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे देख ही सकते हैं, तो फिर ये भी शेड्यूल यहाँ पे किया गया है जो कि पी ओ डी, ठीक है, mock test for N D A two twenty twenty one के लिए शेड्यूल आप देख सकते हैं, third November, six November, eight November, tenth November, twelfth November, तो ये किया गया है। स्टार्ट हो जाएगा दस बजे मॉर्निंग से, तो इनरोल करना है तो इनरोल कर सकते हैं, बस क्यू आर कोड स्कैन करके, ठीक है। और ये है guys learn from India's best educator, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ठीक है। तो फिर क्या कहना है, थैंक यू.